ओम शी विश्णवे नमा राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं माबंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज जेश्ट मास गुरुवार के दिन में आपको सना रही हूँ भागवान विश्णु की कथा बंधों जो कोई मनुष्य गुरुवार के दिन भागवान विश्णु की कथा को सुनते हैं भागवान विश्णु उन्हें मनों वांचेत फल परदान करते हैं बंधों गुरुवार भगवान विष्णु को समर्पित है गुरुवार को केले के व्रिक्ष की और पीपल के व्रिक्ष की पूजा का विधान है जो कोई भी गुरुवार के दिन केले के व्रिक्ष की पूजा करते हैं और पीपल के व्रिक्ष की पूजा करते हैं भगवान विश्नु प्रसन होकर उनकी सभी मनुकामनाएं पूरी करतेते हैं बंधों क्योंकि केले के व्रिक्ष में भगवान विश्नु का वास है और इसी प्रकार पीपल के व्रिक्ष में भी भगवान विश्नु का वास माना जाता है बंधों और गुर्वार के दिन भगवान विश्णू की कथा अवश्य सुने। बंधों यदि आपने यूट्यूब चैनल संस्कार की बाते अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जिरूर करें और बेल आइकन लबाना ना भूलें ता कि आपको हमारी आने वले सभी वीडियो कि जानकारी साथ से पहले हो सके बोलो विश्णू भगवान की जय हो। भीशन जी ने पूछा विप्रवर मनुश्य को भी देवक्व सुख राज्य धन यश विजय भोग अरग्य आयू विद्या लक्ष्मी पुत्र बंधोवर्ग एवं सब परकार के मंगल की प्राप्ति क ब्रहामन सदा ही बिद्या आधी गुनों से युद और श्री समपन होता है। तीनों लोकों और पर्टेक युद में ब्रहामन देबता निर्थ्य पवित्र माने गई है। ब्रहामन देबताओं का भी देबता है। संसार में उसके समान कोई दूसर नहीं है। वह साक्षात धरम की मूति है और इस प्रित्वी पर सब को मोक्ष प्रदान करने वाला है। ब्रहमन सब लोगों का गुरू, पुज्य और तिर्थ सरुप मनुष्य है। ब्रह्मा जी ने उसे सब देवताओं का आश्य बताया है। पुर्वकाल में नारण जी ने इसी विश्य को ब्रह्मा जी से इस पुरकार पूछा था ब्रह्मन किस की पूजा करने पर भगवान लक्ष्मी पती प्रसन होते हैं। ब्रह्मा जी बोले जिस पर ब्रहामन प्रसन होते हैं उस पर भगवान विश्नु भी प्रसन हो जाते हैं। अते ब्रहामन की सेवा करने वाला मनुश्य पर ब्रह्म प्रमात्मा को प्राप्त होता है। ब्राहमन के श्रीर में सदा ही श्री विष्णू का निवास है जो दान, मान और सेवा आदि के द्वारा प्रती दिन ब्राहमनों की पूजा करता है उसके द्वारा मानों शास्त्रिय विधी के अनुसार उत्तम दक्षना से युक्त सो यग्यों का अनुष्ठान हो जाता है पवित्र देशकाल में सुपात्र ब्राहमन को जो धन दान किया जाता है उसे अक्षे जानना चाहिए वह जनम जन्मांत्रों में भी फल देता रहता है ब्राहमनों की पूजा करने वाला मुशे कभी द्रिद्र, दुखी और रोगी नहीं होता जिस घर के आंगन में ब्राहमनों की चरंधूली पढ़ने से पवित्तर एमशुद होते रहते हैं विपुन्य चेत्र के समान है उन्हें यग्य करम के लिए शेष्ट माना गया है पुर्वकाल में ब्रहमा जी के मुख से पहले ब्राहमन का प्राध दुर्भा हुआ फिर उसी मुख से जगत की सिष्टी और पालन के हेतुभूत वेद प्रगट हुए विधाता ने समस्त लोकों की पूजा ग्रहन करने के लिए समस्त यग्यों के अनुष्ठान के लिए ब्राहमन के ही मुख में वेदों को समर्पित किया पित्रियग, विवहा, अगनी होत्र, शांती करम सब प्रकार के मांगलिक कारियों में ब्राहमन सदा उत्तम माने गए हैं ब्राहमन के ही मुख से देवता, हव्वेका और पित्तर कव्वेका उप्भो करते हैं ब्राहमन के बिना दान, होम और बली सब निश्वल होते हैं जहां ब्राहमनों को भोजन नहीं दिया जाता वहां असुर, प्रेथ, देत्य और राक्षस भोजन करते हैं दान होम आदी में ब्राहमन को बुला कर उन्ही से सब करम कराना चाहिए उत्तम देशकाल में उत्तम पात्र को दिया हुआ दान लाख गुना अधिक फलदायक होता है ब्राहमन को देखकर शड़ा परवक उसको प्रणाम करना चाहिए उसके आशिरवाद से मनुश्य की आयू बढ़ती है वह चिरन जीवी होता है ब्राहमन को देखकर उसे प्रणाम ना करने से ब्रहामन के साथ द्वेश रखने से उसके प्रती अश्रद्धा करने से नुश्यों की आयू शीन हो जाती है उनके धन एश्वरे का नाश होता है पर लोग में उनकी दुर्गती होती है ब्रहामन का पूजन करने से आयू, यश, विद्या और धन की व्रिदी होती है तथा मुनुष्य शेष्ट दशा को प्राप्त होता है इसमें तनिक भी संदे नहीं है जिन घरों में ब्रहामन के चर्नोदक से कीच नहीं होती जहां वेद और शास्त्रों की ध्वनी नहीं सुनाई देती जो यग्ये तरपन और ब्रहामनों के आशिरवाद से बंचित रहते ह वे शम्शान के समान है नारग जी ने पुझा पिता जी कौन ब्रहामन अत्यान पूज़नीय है ब्रहामन और गुरु के लक्षण का यसावत वर्नन कीजिए ब्रहमा जी ने का बस श्रोतिये और सदाचारी ब्रहामन की नित्य पूजा करनी चाहिए जो उत्तम व्रत का पाल नहीं करता वह पूजित नहीं होता असत्षेत्र मात्र कुल में जरम लेकर भी जो वेद अनकूल करम करता है वह पूजा के योग्य है जैसे महारिशी वेद व्यास और इस्षेशिंग विश्वामित्र यद्विश शत्रिय कुल में उत्पन है तथा पी अपने सत्कर्मों के का वुक शोत्य और ब्रहामन के लक्ष Mountains को सुनू इनके सुननेसे सब पापों का नाश होता है ब्रहामन के वालग को जनं से ब्रहामन समयना चाहिए संसकारों से उसके दृट संग्या होती है विद्या पढ़ने से वह विप्रव नाम धारन कता है इस प्रकार जनम संसकार और विद्या इन तीनों से युद्ध होना शोतिय का लक्षन है जो विद्या मंत्र वेदों से शुद्ध होकर तीरश्चनान आदी के कारण भी पवित्र हो गया है वेह ब्रामन परम पूजनिय माना गया है जो सदा भगवान शी नारायन में भक्ति रखता है जिसका अंतहकरन शुद्ध है जिसने अपनी इंद्रियों और क्रोध को जीत लिया है जो सब लोगों के प्रती समान भाव रखता है जिस के रिदय में गुरू, देवता, अतिथ प्रती के प्रती भगती है जो माता पिता की सेवा में लगा रहता है जिसका मन प्राई इस्त्री में कभी सुख कानभव नहीं करता जो सदा पुरानों की कथा कहता है और धार्मिक उपाख्यानों का प्रसार करता है उस ब्रहामन के दर्शन से प्रतीदीन अश्व मेग आद करता है उसके साथ वारता लाप करने से ही उत्तम गति की प्राफ्ति होती है जो शक्त्रो और मित्र दोनों के प्रतिदेया भाव रखता है सब लोगों के साथ सम्ता का वरताव करता है दूसरे का धन जंगल में पढ़ा वातिनका भी नहीं चुनाता काम और क्रोध आदि दोश क्या लक्षण पत्री क alarm करता है उसके भेदो को जानता है वह ब्रह्म पद को प्राफ्त होता है पिटा जी गायत्री का क्या लक्सन है उसके प्रत्यक्षर में कौन सा गुन है कोशि कुक्षी चरण गोत्र का क्यानिनन एफ है ब्रह्मा जी बोले वत्सर गायत्री मंत्र का चंद गायत्री और देवता सविता निश्चित किये गए हैं गायत्री देवी का वर्नशुकल मुक अगनी और रिशी विश्वामित्र है ब्रह्मा जी उनके मस्तक स्थानिय हैं उनकी शिठा रुग्र और रिदेश शिविष्णू है उनका उपनयन करम में विनियोग होता है गायत्री देवी सांख्यायन गोत्र में उत्पन हुई है तीनों लोग उनके तीन चरण है प्रित्वी उनके उधर मिश्थित है पैर से लेकर मस्तक तक श्रीर के 24 स्थानों में गायत्री के 24 अक्षरों का नियास करके विज ब्रह्म लोग को प्राप्त होता है परतेक अक्षर के देवता का ज्यान प्राप्त करने से विश्णू का सायोज्य मिलता है अब मैं गायत्री का दूसरा मिश्चित लक्षन बताता हूँ वे 18 अक्षरों का यजिरु मंत्र है अ पुख्पातक नश्ठ हो जाते हैं जब करने वाला पुरुष ब्रह्म अत्या आधी पापों से मुक्त होकर मेरे लोग को प्राक्त होता है बोलो विश्णु भगवान की जय हो राधे राधे जै श्री कृष्णा बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे ला झाल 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 कृष्णद एल को जिनौर्द दो और है वीडियों कोपते हैं जाव प्रुष्णा आए पीडियों को अपतो जुखने हैं भी झाल न्यवावाद लुष्णा